आप सभी का स्वागत है आज की अपिसोड में हम जिस रेक्टरो स्टार की बात करेंगे उनका काम था स्क्रीन पर अपनी अदाओं का जादू भी खेटी एक्टरिसिस को खुबसूरत आवाज देना जी हाँ आज की अपिसोड में हम बात करेंगे फिफ्टीस के दौर की एक मशूर प्लेबैक सिंगर की वेल उनका नाम में आपको इतनी जल्दी नहीं बताऊंगी पहले देखते हैं उनका ये गीट अब तक तो आपने पहचान है ये आ होगा हम बात कर रहे हैं बंगाली मिठास की मलिका गीटा ड़की 1930 में चन्हीं गीटा ड़क एक बंगाली परिवार से थी बच्पन में कुछ समय के लिए उन्हीं की संगीत की फॉर्मल ट्रेनिंग मीली थी लेकिन फिर परिवार की फाइनेंशल प्रॉग्रम्स की वजह से उनकी क्लासिकल ट्रेनिंग बीच में ही फूग गई 1942 में उनका परिवार रोजगार की तलाश में बंगाल से मुंबई शिक्ठ हो गया जहां इनके पेरेंट्स न्यूजिक कंपोजर हनुमान प्रसाद के संपत में आई थी हनुमान प्रताद ने गीता दत के हुनर को पहचान दिया और 1946 में आई पिल भक्त प्रलहाद में उनसे कुछ लाइन्स कवाएं ये गीता दत का फिल्म इंडस्ट्री में फस्ट की लेकिन अगर एक बार आप सुनकर देखें तो मैं हसूस करेंगे कि उस जमाने के ज्यादा तर गाने पक्की रागों पर बेस्ट होते थी जिस वजह से उन्हीं मेलेडी कुछ कम होती थी ऐसे में जब गीता दत का गाया मेरा सुन्दा सपना सौंग आया होगा तो मैलेडी के प्यासी लोग गीता दत की मीठी आवास के दिवाने हो गए होंगे यही वज़ा थी कि उस जमाने का हर प्रिड्यूसर अपनी फिल में गीता दक्वे से प्ली डैक सिंगर लिना चाहता था मेरा सुन्दर सपना भी गया मैं प्रीम में सब कुछ खार गई बेदर्द जमाना जीट गया मेरा सुन्दर सपना भी गया 1947 में गीता दक्वे की आवास को पहचान है और 50s की दौर में उनकी आवास का जादू बरकरा रहा ये उनकी खासियत थी कि वो जितनी आसानी से एक भजन गाती थी उतनी ही आसानी से एक कैब्रे नंबर भी गा देती थी लेकिए उनकी आवास में एक सबर्दा सेक्स अपील थी जो कैब्रे नंबर के लिए ज्यादा पर्फेक्ट थी इसलिए उनकी गाए इस तरह के सौंग हमेशा चाट बस्टरस रहें हम सभी जानते हैं कि हर चटते हुए सूरज को एक दिन धन्ना होता है लीदा दग के साथ भी यही हुआ उनकी जीवन में एक ऐसा दौर आया जब अपनी मेरेड लाइफ की प्रॉब्रम्स की वजह से वो अपनी सिंगिंग करियर पर पकड़ नहीं रख पाई उनकी प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ तोनों को ग्रहन लग दया अपने वम को गुलाने के लिए उन्होंने शराब का सहरा लिया जिससे आखिर में उनका लीवर खराब हो गया और 1972 में सिर्फ 42 साल की उम्र में ही वो गुजर गए दिल भी जान भी खत्रे में है समझाएं तो समझाएं किसको भरी बरसात में हुटी के ठेलों पे क्या गुजरी बतलाईं तो बतलाईं किसको दोस्तों जब फिल्म डस्ट्री के बारे में ऐसे वम्हीन किससे जानने को मिलते है तो बड़ी तकलीफ होती है पर क्या करें जिंदगी इसी का नाल है फिल्हाल इस सेक्मेंट में इतना है जब शो ही बॉलिवर्ट सिंगर के बारे में हो तो शो पर गेस्ट सिंगर ना हो ये कैसे हो सकता है नेकिन फ्रेंज मेरे शो पर ऐसे आर्टिस्ट आते हैं जो अभी समाझ में अकनी पहचान बनाने में जुटे हैं आज मेरे शो पर एक ऐसी ही प्यारी सी सिंगर है जिनके खाबों की ताबीर होना अभी बाकी है Friends, please welcome on our show the young aspiring singer Miss Sia Sharma Hello everyone, I am Sia Sharma, I am of 19 Currently I am doing graduation from Delhi University and I aspire to become a playback singer in Bollywood Sia Darshak जानना चाहेंगे के आपको music में इंटरस्ट का और कैसे आया Basically music का इंटरस्ट मुझे बचकर सही है मेरे मॉम डैड अच्छा गाते हैं इसलिए उन्हें देख देख कर भी मुझे काफी शौक पड़ा मेरी मॉम की सारी higher studies music and instruments में है और जब वो घर पर रिहास करती थी उन्हें देख कर मुझे ऐसा लगता था कि हाँ कुछ बात है मुझे भी इंसे सीखना है उनको देख देख कर मुझे music का शौक पड़ा मैंने शुरुवात की सारी सरगम उनसे सीखी है दो साल इवन मैंने music plus instrument उनी से सीखी है मतलब जो कहते हैं कि माता पिता ही हमारे गुरू होते हैं तुम्हारे केस में ये सच है कि मतलब के आपकी मामा ही आपकी फस्क म्यूजिक टीचर है मेरी मा आज तक उन्होंने मुझे कभी music के लिए किसी बात पर मना नी करा है और आज तक वो मेरी गुरू रही है उन्हीं से सब को सीखा है मैंने Friends, और वक्त हो गया है कि हम सिया की आवाज में एक मधूर सा गेट सुने जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा तो हम लवाज ना कोई है ना कोई था दिन में तुम्हारे तुम देना साथ मेरा तुम लवाज तुम देना साथ मेरा तुम लवाज सिया मैं जानती हूँ आपकी मदर ही आपकी फर्स म्यूजिक टीचर है लेकिन क्या घर के बाहर भी आपने कहीं कोई ट्रेनिंग ली है म्यूजिक की जी वैसे तो सैंगीर की शिरुवात मैंने अपनी ममी के सीखने सी करी है पर स्कूल के बाद एक फांडेशन है सनोनी फांडेशन उचसे मैंने कुछ समय तर क्लासिकल संगीत की ट्रेनिंग ली है वहाँ पर मैंने कुछ समय सीखा उसके बाद जब मुझे कॉण्फिरेंस हो गया कि हां मैं कर सकती हूँ फिर मैंने खुद गा कर आगे करना सीखा और अभी तक कहीं प्रोफेशनली एज़े सिंगर परफॉर्म भी किया है? जी प्रोफेशनली हम कह सकते हैं हम 5-6 दोस्तों का एक ग्रूप था नेम्ड मुझेशन परडाइस हमने उनको अपने ही दोस्तों को लेकर देश के अलग अलग भागों में जापर हमने परफॉर्म किया है लोग on-demand हमें बताते थे कि यहां हमें ऐसे शोस करने है और हम on-dem प्यारा सा नीठा सा गीत कि जब तुम आते हो कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन मेरे साजन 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 दरशक्स जान चुके हैं अब तक के आप बॉलिवूर्ट में प्लेबेक सिंगर बनना चाहती हैं लेकिन हम यह भी जानना चाहेंगे कि इस प्लेबेक सिंगर के खुद के फेवरेट सिंगर कौन कौन से हैं ऐसे तो, as such, मैं किसी को जज नहीं कर सकती कौन मेरा फेवरेट सिंगर है सब अपने आप में एक बहुत बड़े कलाकार है, सब संगीत के गुरू है पर जिन आवाजों को सुनके मेरा मन नाच उड़ता है, वो है लता जी, श्रया जी और सौन निगम जी सिया, तुम्हें सिंगिंग की ट्रेनिंग लेते हुए काफी वक्त हो चुका है लेकिन जो लोग अभी सिंगिंग में आना चाहते हैं या ट्रेनिंग देना चाहते हैं उन्हें तुम सिंगिंग से रिलेटेड क्या टिप्स देना चाहोगे जी बहुत बाते ऐसी हैं जो आजकल के बच्चों को जो गाना सीखते हैं या जो गाना चाहते हैं उन्हें जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए जो मैंने अपने आइडल सिंगर से सीखी है वो जैसे सांस गाने में कहां लेनी है कहां नहीं लेनी और जहां सुर रगने है वहा आहिके पड़ाएक जो कियाए अच्छीक गायकि के लिए ये तीन चार बाते है जो मैं बताना चाहेंगे वी आपकी फ्हूचन चाहुड कि ठांगी प्प्लाइन कग करेंगाए क्या चौरեrun संगीत की एक बारी मेरी प्लेबाग सिंगि में बॉलिवुड में अपनी फैचान मनाऊंगी उसके बाद साइड बाइसाइड मैं अपनी एक अकाडमी कोलना चाहती हूं जहां मैं उन ऐसे बच्छों को ट्रेनिंग देना चाहती हूं जो फॉर सम कॉज संगीत सीखने की चाहत पर सीख नहीं पाते हैं सिया चलते चलते दर्शकों से कुछ कहना चाहोगे जी अन्त में मैं वनीता जी को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं आप सभी दर्शकों से अपने मन की बाद शेयर कर सकूं आपको बता पाऊं क मैं आगे क्या करना चाहती हूं थांक्स ओलोड बनेता जी चलिए फ्रेंड्ज अब सिया शर्मा की आवाज में एक और प्यारा सा गाना सुनते हैं मेरी संतु चल जरा क्यों दिखे डरा-डरा मेरी संतु चल जरा क्यों दिखे डरा-डरा चल तुझे को आच छुपा लूँ अपनी मेबाहों में चल खाब कुछ सजा दूँ तेरी इन निगाहों में मैं जो संग हूँ तेरी रंग हूँ नहों से तेरी चुनलू मेखा हर लम्हा यूं को से रहे के गहरात जाए प्यार चिया अभी हाल ही में मेरा नॉवल पप्रिश रहे दाव वीनस कॉली चलने से पहले इसकी एक कॉपी एज टोकन ओफ लव मैं आपको गिफ्ट कना चाहूंगे Sure, thank you so much and it's a pleasure to be a part of this show Thank you so much Friends, अब टाइम हो गया है आपके भीजे हुए मेल्स का आज का मेल हमें भीजा है डॉक्टर विजेंदर वर्मा उर्फ आरवने दिल्ली से ये लिखते हैं Dear Vanita, you are always the best as your shows are I have been watching all of your shows from the beginning The reason behind I liked it so much are old songs I am really crazy about old music and those songs in your show always make my day Since I have started watching, I have seen some interesting things about your hosting Vanita You and your team is doing a great job Please play any song of your choice for me Keep doing the great job Best of luck and my love to your team Dr. Vijayindra Verma आरव Thanks Vijayindra for such a lovely way आपकी best wishes मैं अपनी टीम तक सुरूर पहँचाऊंगी अब जैसा कि आपनी कहा है कि मैं अपनी पसंद का कोई गाना प्ले कर दूँ तो ठीक है चलते चलते हम देखते हैं आपकी लिए मेरी पसंद का ये किया गाना जी अरे जाने कहा मेरा जीगर गया जी अभी अभी यहीं था किधर गया जी इसे की यादाओं भी मत गया थी बड़ी बड़ी अखियों से तल गया थी